International flights के बारे में प्रयास चल रहा था, तो उसमें अभी Air India ने एक स्लॉट हमसे मांगा था दुबई कनेक्शन के लिए, तो वो स्लॉट हमने उनका अप्रूव कर दिया और 14 नवंबर से every Sunday they will be operating flight will be coming from Dubai and going back to Dubai. तो ये एक नया डेवलपमेंट है जो अभी नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट हो जाएगा और हम उम्मीद करते हैं कि अगर कोविड की सिचुएशन कंट्रोल में रही और पैंडमिक जैसी स्थिति अभी चल रही है उससे और बेहतर होती है तो ये फ़्लाइट कंटिन्यू रहेगी, because ये एक बड़ा बिजी सेक्टर है। हालांकि एयर अरेबिया शारजा ऑपरेट करता है हफ्ते में 3 दिन 4 दिन जैसे उनका लोड होता है, बट ये कनेक्शन दुबई के लिए एक स्ट्रेट कनेक्शन होगा। तो this will be very beneficial for people of Goa as well as people who are staying nearby to travel to Goa and come back to Goa, and this Dubai connection will be very helpful. See, I am also hearing all these news and I am <clears throat> happy to hear that there is opening up for charter flight operations, but unfortunately अभी तक किसी ने हमको slots apply नहीं किए हैं। तो जब तक स्लॉट अप्लाई नहीं होते तो हमारे लिए ऑफिशियली ये कहना पॉसिबल नहीं होता है कि ये फ़्लाइट्स ऑपरेट करेंगी। सुन रहे हैं हम भी सब लोगों से कि चार्टर ऑपरेट होंगे, चार्टर ऑपरेट होंगे, बट जब तक स्लॉट वो हमें अप्लाई ना करें, स्लॉट अप्रूव ना हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अप्रूवल ना हो, DGCA की अप्रूवल ना हो, तब तक उसकी कोई संभावना नहीं है। और बाकी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि ये एक विंडो ओपन करी गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, तो दूसरे नेशंस की क्या सिचुएशन है इस पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि वहाँ की कोविड पैंडमिक सिचुएशन क्या है, उस पर ही ये सारा कुछ निर्भर करेगा। और बेसिकली यहाँ रशिया से ही ज़्यादा चार्टर्स आते हैं। अभी तक हमारे पास ना रोजिया ने स्लॉट अप्लाई किए हैं, ना अजूर ने स्लॉट्स अप्लाई किए हैं, जो कि मेन ऑपरेटर्स हैं ITPO के, जो चार्टर्स लेके आते हैं। We are expecting के वो अप्लाई करें, क्योंकि 15 अक्टूबर के बाद से ही चीज़ें खुलनी शुरू हुई हैं और एक चार्टर ऑपरेशन को स्टार्ट करने में बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं, बहुत सारी प्रिपरेशंस इन्वॉल्व हैं, तो हो सकता है कि वो उसको वर्कआउट कर रहे हों। तो जब अप्लाई करेंगे हम तैयार हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। We are more than willing and we are ready to accommodate those charter flights as and when they apply us for the slots.